Hello everyone and welcome to my channel. आज एक चीला बनाते हैं, इसकी रेसिपी शेयर करेंगे। ये बहुत ही हेल्दी होता है, तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बाउल में हाफ कप बेसन ले लिया है। अब बेसन में हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। पानी थोड़ा ही सा डालेंगे जिससे कि इसमें लम्स ना पड़े और ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो देखिए इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम प्याज ऐड करते हैं। तो ये हमने एक छोटी प्याज बारीक काट ली थी, इसको ऐड कर देते हैं। हरा धनिया डाल देते हैं। इसके बाद इसमें हम टमाटर हमने बारीक काट के रखे थे और हरे मिर्च और साथ में कैप्सिकम है, शिमला मिर्च है, तो ये तीनों भी हम ऐड करेंगे इसमें। छोटा टमाटर है, बारीक काट लिया है और ये शिमला मिर्च है। नमक डाल देते हैं 1 चम्मच, थोड़ा सा मिर्चा डाल देते हैं। हरे मिर्च भी डाले हैं तो ज़्यादा ना हो जाए। ये हाफ टेबल स्पून धनिया डाली है और 1/4 टी स्पून इसमें हल्दी ऐड की है और ये ज़ीरा पाउडर है। बस इसके अलावा हमें कुछ नहीं डालना है। और थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड करेंगे, सिर्फ 2 टेबल स्पून, और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तो देखिए ये अच्छी तरह से अब मिक्स हो गया है। अब इसमें हम एग्स डालेंगे। तो हमने यहाँ पे 2 अंडे इस्तेमाल किए हैं। इन दोनों को हम इसमें डाल के और अच्छी तरह से बीट करेंगे। अब इसको जितना अच्छा इसको हम बीट कर लेंगे उतना अच्छा चीला बनेगा हमारा, फ्लफ़ी बनेगा एकदम ही। तो अंडे डालने के बाद हमने इसको बीट किया तो ये काफ़ी अभी थिक है। तो इसमें हमने 2-3 टेबल स्पून पानी और ऐड किया है। बस ऐसे ही कंसिस्टेंसी रखनी है इसकी, ज़्यादा पतला ना हो। तो अब बना लेते हैं इसको। यहाँ पे हमने पैन गरम किया है और थोड़ा सा तेल डाला है, तो उसमें इस तरह से इसको हम डाल लेते हैं और धीरे धीरे फैला देंगे। तो हमने यहाँ पे हाफ कप बेसन और 2 अंडों में 4 चीले बनाए हैं। एक साइड से अच्छी तरह से हो जाएगा तो इसको हम टर्न करेंगे दूसरी तरफ, केयरफुली टर्न करेंगे कि ये टूटे नहीं। तो इसको पलट कर हम दूसरी साइड से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसको प्रेस करके करेंगे जिससे कि अंदर तक ये कुक हो जाए। ये बहुत ही अच्छा और हेल्दी नाश्ता होता है, तो ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बहुत अच्छा है। इसको आप नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या सॉस के साथ भी, तो ये बहुत टेस्टी लगता है। वीडियो पसंद आई हो तो Like ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो Subscribe करके जाइए। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखें।